गुड मॉनिंग एवरीवान अभी बजलें से बखे नौ और उठ गई हूं मैं फ्रेश हो गई हूं और आज दीडी जीजु को घर पर बुलाया लंज पर बोला यहीं पर आके लंज कर लेना दीडी का कॉलेज था तो वो कॉलेज गई हुई है और जीजु का आज छुट्टी था तो वो घर पर ही है तो उनको हमने यहीं पर बुला लिया है तो आएंगे अभी चलती हूं थोड़ा ब्रेफस्ट कर लो तो यह है मेरा सुबह का जूस जो मैं हर दिन पीती हूं और यह है फ्रूट्स जो मैं भी खाऊंगी ममी यहां टीवी पर ब्लॉग देख रही है दिदी जी जो आ गए है आ गई आ गई अभी तीन बज़रा और अभी आई है वो लंच के लिए क्योंकि कॉलेज से ही लेट आई वो तो अभी हम सब करेंगे लंच अब इसाद टीव टॉप में थोड़ी रहेंगे इतना लेट अधा दीदी के कारण लेट हो गया अभी सब लंच करने के लिए बैठें लंच करने के बाद थोड़ा आराम करेंगे जीजु उधर बैठेंवें क्योंकि वो नॉन्वेज खा रहें और इधर वैज चल रहा है इसलिए फिर थोड़ी देर में मतलब साड़े शार वेर तक त्यूशन के बच्चे आ जाएंगे कि ट्यूशन शुरू हो जाएगा कि अगा कि ट्यूशन के बच्चे आ गए और आज पापा ट्यूशन पढ़ाने बैठे आज उनकी छुट्टी थी तो वो बैठ गये उनको मजा भी आता है बच्चों को पढ़ाने में पहले भी जब हम छोटे थे तो हमें भी पढ़ाते थ और उस ताइम कुस ट्यूशन भी करते थे लेकिन फिर ओफिस में बिजी हो गये और इसलिए ट्यूशन बंद हो गया वैसे वो वापस स्टार्ट कर सकते हैं उनके रेटार्मेंट के बाद होपफुल यह तो अभी बज़रे रात के आठ दीदी जीजु घर चले गए हैं और हम लोग भी अब डिनर करने जा रहे हैं तो बाई एवरिवन चानल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना शेर करना कमेंट करना गुड़ नाइट